हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVedu Tube क्लास में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए क्लास टेंथ की मैथ से एक्सरसाइज 4.2 का एक क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन नंबर फाइव है। तो इस video में मैं इस क्वेश्चन को डिस्कस करूंगा। आप video को ध्यान से देखिए, अंत तक देखिए और साथ ही साथ लिखते भी रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे The altitude of a right triangle is 7 centimeter less than its base. If the hypotenuse is 13 centimeter, find the other two sides. देखो, मान लो कि ये हमारे पास कोई ट्रायंगल है, ये right triangle है। कैसा ट्रायंगल है? right triangle है, ए बी सी। तो यहां पर हमारा 90 डिग्री बन रहा है बी पर, है ना, right triangle एट बी। तो ये मान लीजिए हमारा base है, ये हमारा hypotenuse है और ये हमारा मान लीजिए एल्टीट्यूड है। एल्टीट्यूड क्या होता है? एक 90 डिग्री ड्रॉ करती हुई लाइन जो base पर डाली जाती है उसे हम अल्टीट्यूड कहते हैं। तो base बीसी पर ये परपेंडिकुलर लाइन है, यानी कि एबी जो है हमारा क्या है, एल्टीट्यूड है। एल्टीट्यूड को हम सिंपली हाइट भी कह सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एबी एल्टीट्यूड है, बीसी base है और एसी hypotenuse है। तो यहाँ पर इन्होंने कहा है कि जो ट्रायंगल है वो right triangle है, तो यहाँ पर बी पर right triangle है, यानी कि 90 डिग्री बना रहा है। उसका जो अल्टीट्यूड है वो base से 7 सेंटीमीटर लेस है। मैथ में लेस का मतलब होता है माइनस। क्या चीज? मैथ में लेस का मतलब होता है माइनस। तो यहां पर देखो, हम सबसे पहले राइट करेंगे solution. Let ABC is a right triangle at B, मतलब बी पर 90 डिग्री बना रहा है, as shown in figure below. Let ABC is a right triangle at B as shown in figure below. ये ABC हमारा एक right triangle है, B पर 90 डिग्री बना रहा है। तो यहाँ पर क्या होगा अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, तो यहाँ पर सबसे पहले हमें base को x लेट करना पड़ेगा। Let base of triangle is x। अब देखो, जैसे ये हमारा 13 सेंटीमीटर और 7 सेंटीमीटर है, मतलब यूनिट सेंटीमीटर में चल रही है, तो हम यहाँ पे राइट कर सकते हैं x centimetre. Then its altitude is x minus seven centimetre. देखो कैसे हुआ ये x माइनस सेवन, यहाँ पर इन्होंने बोला कि जो एल्टीट्यूड है वो सेवन सेंटीमीटर लेस है बेस के, तो बेस x हुआ तो उसमें सेवन माइनस हो जाएगा, वो हमारा एल्टीट्यूड बन जाएगा। और हमें इसकी हाइपोटेन्यूज थर्टी सेंटीमीटर दी हुई है। तो यहाँ पर देखो right triangle के केस में क्या होगा, उसकी साइडों के लिए हमें पाइथागोरियन थ्योरम का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो बाय यूजिंग पाइथागोरियन थ्योरम, अब देखो पाइथागोरियन थ्योरम क्या कहता है, ये मान लो हमारा hypotenuse है, ये हमारा मान लीजिए बेस है, ये हमारा परपेंडिकुलर है, तो इसमें फार्मूला लगता है H square is equal to B square plus P square, मतलब hypotenuse का square is equal to base का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। तो यहाँ इस केस में होगा क्या, hypotenuse होगा हमारा ए सी, बेस होगा बी सी और एल्टीट्यूड होगा ए सी। तो यहाँ पर हम क्या राइट करेंगे, A C square is equal to B C square plus A B square, ठीक है। ए सी स्क्वायर हमें दिया गया है थर्टीन सेंटीमीटर, तो यहाँ पे रख देंगे थर्टीन का square is equal to B C square जो है वह आपका है बेस, और बेस को आपने मान रखा है एक्स, तो यहाँ पर हो जाएगा x square plus A B जो है हमारा वो एक्स माइनस सेवन है अल्टीट्यूड, तो यहाँ पर रखेंगे एक्स माइनस सेवन का होल स्क्वायर। अब बहुत सारे बच्चे यहाँ पर गलती करते हैं, देखो ये ए माइनस बी के फॉर्म में है, तो यहाँ पर A minus B whole square identity इस्तेमाल करेंगे। तो ए माइनस बी का जो होल स्क्वायर होता है वो होता है A square minus two A B plus B square. इस आइडेंटिटी को यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे। तो देखो पहले यानी कि x का square minus two into x into seven और प्लस सेवन का स्क्वायर, ठीक है। तो इसको सॉल्व करेंगे तो टू सेवन जब fourteen into x fourteen x हो जाएगा, तो मैं इसको डायरेक्ट राइट कर देता हूँ। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, फोर्टीन एक्स प्लस सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन, ठीक है। और इधर हो जाएगा एक्स स्क्वायर और इधर हो जाएगा थर्टीन का स्क्वायर वन सिक्स नाइन, ठीक। यहाँ पे प्लस साइन है, प्लस साइन रहेगा। और आगे क्या सॉल्व होगा वो देखते हैं। देखो एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर हो जाएगा two x square minus fourteen x, ठीक। ये फोर्टी नाइन यहीं पे रहेगा, ये वन सिक्सटी नाइन इधर आएगा, तो ये हो जाएगा plus forty nine minus one sixty nine. अब वन सिक्सटी नाइन में से जब हम फोर्टी नाइन को माइनस करेंगे तो nine minus nine zero, six minus four two, one twenty आ जाएगा। कितना आ जाएगा, वन ट्वेंटी। साइन बड़ा है माइनस का तो माइनस रखेंगे, इसको हटा देता हूं मैं, यहाँ पे लिखता हूं माइनस वन ट्वेंटी, और यहाँ से इस टर्म को उधर ले गए तो इधर जीरो हो जाएगा। क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब देखो इन सभी में से हम टू को कॉमन कर सकते हैं, टू यहाँ से, टू यहाँ से, टू यहाँ से, तो कॉमन करेंगे तो क्या मिलेगा वो देखो, Two x square, two seven जा फोर्टीन और टू सिक्सटी जा वन ट्वेंटी, और इधर टू इधर जीरो, ये टू इधर जब आएगा तो ऐसे होगा zero divide by two is equal to x square minus seven x minus sixty. तो आप देखो जीरो में अगर आप किसी नंबर से डिवाइड करोगे तो आंसर तो जीरो आएगा, तो यहाँ पर अल्टीमेटली क्या बचेगा, जीरो बचेगा। इसीलिए कभी भी अगर इधर से कोई नंबर कॉमन करके इधर ले जाते हैं तो जीरो ही बचता है, हमें अधिक स्टेप राइट करने की जरूरत नहीं है। ये स्टेप और ये स्टेप अधिक है, है ना, फालतू है, तो हम इसे हटा देते हैं, इसे नहीं लिखते, ये सिर्फ दिमाग में कैलकुलेशन करते हैं या रफ में करते हैं। तो मैं अभी इसे हटा करके फिर से लिखता हूँ इसी इक्वेशन को। क्या लिखूंगा मैं, x square minus seven x minus sixty is equal to zero, मैं ये लिखूंगा x square minus seven x minus sixty is equal to zero. अब देखिए ये जो इक्वेशन है हमारे पास ये Quadratic इक्वेशन के फॉर्म में है। अब हम इसका फैक्टराइजेशन करेंगे, तो पहले आप यहाँ तक राइट कर लीजिए, फिर हम video को आगे शुरू करते हैं। Now factorise x square minus seven x minus sixty is equal to zero. देखो जो सिक्सटी होता है इसका ट्वेल्व और फाइव फैक्टर्स होते हैं, तो ट्वेल्व इंटू फाइव करेंगे सिक्सटी हो जाएगा, और ट्वेल्व माइनस फाइव करेंगे तो हमें मिलेगा सेवन। ये वैल्यू हम b के प्लेस यानी कि सेवन के प्लेस पर यहाँ पर रख देंगे, तो मिलेगा क्या, x square minus twelve minus five x minus sixty is equal to zero. अब इसको अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो ये माइनस साइन है, ब्रैकेट के अंदर के सभी साइन बदल जाएंगे और x मल्टीप्लाई होगा। X square minus twelve x, देखो minus into plus minus, minus into minus plus, five into x five x minus sixty is equal to zero. सभी जगह पर हम और लगाते रहेंगे, और यहां से हम x कॉमन लेंगे, x अंदर रहेगा, और यहाँ पर देखो x कॉमन हो जाएगा तो बचेगा माइनस ट्वेल्व, यहाँ से प्लस फाइव कॉमन लेंगे तो x माइनस फाइव ट्वेल्व जा सिक्सटी इज इक्वल टू जीरो। आगे क्या होगा देखो x minus twelve, x minus twelve same same है, ये कॉमन हो जाएगा तो यहाँ पर बचेगा x और यहाँ पर बचेगा plus five is equal to zero. अब इनके रूट्स फाइंड करेंगे तो इनका और इनका प्रोडक्ट जीरो है, तो ये अकेले अकेले भी जीरो के इक्वल होंगे, means x minus twelve is equal to zero, x is equal to plus twelve, और ये हो जाएगा x plus five is equal to zero, तो x is equal to minus five. अब देखो जो नेगेटिव वैल्यू होती है वो हम लेते नहीं है, तो यहाँ पर x की वैल्यू क्या हो जाएगी, ट्वेल्व हो जाएगी, और x क्या था, लेंथ ऑफ base था, तो यहाँ से base इज इक्वल टू हो जाएगा ट्वेल्व सेंटीमीटर। और ध्यान से देखना जो एल्टीट्यूड था ना उसको आपने लिखा था x माइनस सेवन, तो x की वैल्यू कितनी है, ट्वेल्व है, ट्वेल्व माइनस सेवन करोगे कितना आएगा, फाइव आएगा, तो यहाँ से एल्टीट्यूड हो जाएगा Altitude is equal to 5 centimetre. कितना? 5 सेंटीमीटर। क्वेश्चन में हमसे पूछा है कि फाइंड अदर टू sides, तो यही हमारे अदर टू sides होंगे, इनको राइट करेंगे। दस other two sides of triangle are 12 centimetre and 5 centimetre. तो ये हमारा आंसर होगा इस क्वेश्चन का। आप चाहें तो इसे राइट डाउन कर लें या फिर video को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लें। तो उम्मीद करता हूँ स्टूडेंट इस video में आपको कुछ सीख मिली होगी, आप इस video को समझ पाए होंगे। अगर ये video आपको पसंद आया है तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर आपकी कोई क्वेरीज है तो कमेंट बॉक्स में राइट करें। मैं मिलूंगा अगले video में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।